हेलो फ्रेंड्स, तो आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं लेके आ गई हूँ फिर से नए ट्रिक्स एंड हैक जो आपके किचन के काम हो, घर के काम हो जाएंगे आसान। चलिए देख लेते हैं। पहला ट्रिक्स है जो हमारे लाइटर को लेकर के है। हम लाइटर किचन में यूज़ करते ही करते हैं। अक्सर क्या होता है, हम ऐसे जगह रख देते हैं वो गंदे हो जाते हैं और लाइटर जो है बिल्कुल भी काम नहीं करता और लाइटर ख़राब होने का बहुत जल्दी चांस होता है। तो इसलिए आप लाइटर को अच्छे से मेंटेन रखिए। ये हमारे किचन का एक पार्ट है जो हम किचन में यूज़ करते हैं, इसके बिना कोई काम नहीं हो सकता कुकिंग का। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले लेना है यहाँ नींबू। नींबू जो है, नींबू का छिकला लेना है, नींबू नहीं लेना है। हम नींबू अपने किचन में रेसिपी के लिए यूज़ ही करते हैं। तो आप इसके छिकले से पहले ऊपर का पार्ट इस तरह से क्लीन कर लीजिए और फिर उसके बाद स्टिक में आप कोई स्टिक ले लीजिए, छोटी सी टूथपिक ले लीजिए या फिर माचिस की तीली ले लीजिए। इसमें कॉटन थोड़ा सा लपेट करके अंदर भी इस तरह से साफ़ कर सकते हैं। जितनी भी गंदगी है, बहुत ही बिना कुछ लगाए आप इसमें कुछ भी मत लगाइए, बस ऐसे ही आप इस तरह से साफ़ कर सकते हैं। इससे आपका जो लाइटर है लॉन्ग टाइम तक चलेगा, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा और बहुत आसान तरीके से आप इस लाइटर को मेंटेन कर सकते हैं। देखिए अंदर भी एकदम क्लीन हो गया है। तो ये ट्रिक आप अपना सकते हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पर खीरे को लेकर के, हम खीरा सैलड में खाते ही है, खाते हैं तो अक्सर ऐसा खीरा आ जाता है, हम मार्केट से ले आ लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा कड़वा होता है और वो बिल्कुल भी खाया नहीं जाता, बहुत ज़्यादा कड़वा होता है। तो आपको क्या करना है, ऊपर का जो टॉप पार्ट है इस तरह से कट करके अच्छे से इस तरह से आपको पहले तो इस तरह से कटे हुए खीरे को रगड़ लेंगे तो इससे क्या होता है, जो झाग है इसमें वाइट वाइट सा झाग निकल रहा है, इससे पूरा तीखापन ख़त्म हो जाता है। हम खीरा लाते हैं, चेक नहीं कर पाते हैं कि कौन सा तीखा है कौन सा अच्छा है। तो ये ट्रिक आप अपना सकते हैं, बिल्कुल भी आपके खीरा बिल्कुल नहीं कड़वाएगा। तो आप सैलड में यूज़ करें या फिर कोई रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स नेक्स्ट ट्रिक है, ऐसे दाल होते हैं या फिर कोई ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम ले आते हैं, कॉकरीज के सामान होते हैं हम लाते हैं तो इस तरह से पड़े होते हैं, हमारे पास कंटेनर इतने नहीं होते हैं तो इस तरह से पॉलीथीन में रखे होते हैं तो उसमें कीड़ा लगने का डर रहता है या फिर सीलन आने का डर रहता है। तो आपको क्या करना है, इस तरह से लेना है, जो बॉटल है बॉटल का टॉप पार्ट कट कर लेना है और बॉटल का जो ऊपर का पार्ट है ये मेरे पास कटा हुआ था। इस तरह से आप क्या करें, एक ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं, एक एयर कंटेनर बना कर रख सकते हैं। इससे आपका दाल बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, आप बिल्कुल कीटाणु नहीं आएंगे और ये टाइटली बंद रहते हैं। तो आप भी इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। बहुत कमाल का ट्रिक्स है, आई होप आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर पेन को लेकर के है। पेन हमारे पास होता है, कभी ऐसा होता है पेन का रिफ़िल ख़त्म हो जाता है तो यहाँ पर हमने ले लिया है पेन, जो हमारे पेन का रिफ़िल ख़त्म हो गया, इसमें रिफ़िल भी नहीं है। तो अक्सर क्या होता है फ्रेंड्स, हमारे पास ऐसी नुकीली चीज़ें होती हैं, सुइयाँ होती हैं ढेर सारी, या फिर कपड़े सिलाई वाली सुई होती है, छोटी छोटी होती हैं, वो क्या होती है इधर उधर मिसिंग रहती हैं और लगने का भी डर रहता है तो आप रिफ़िल में इस तरह से ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। I hope समझ गए होंगे, बहुत ही ज़्यादा कमाल का है ये आइडिया। नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं आप कफ को लेकर के है। हम सभी के घर में कफ यूज होते ही हैं, इन्हें हम अच्छे से कितने भी अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर लें, इसकी जो डंडी होती है टूट जाती है। अगर टूट गई, एक कफ की डंडी टूट गई तो सारे कप का जो सेट होता है ख़राब हो जाता है। तो आप इस तरह से ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। आपको क्या करना है, एक कफ की डंडी एक कफ में डाल करके इस तरह से आप ढेर सारे कफ ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। इससे आपके कितना भी आप केयर कर लें, लेकिन ये जो डंडियाँ होती है टूट जाती है, कफ टूट जाता है, तो आप इस तरह से रखेंगे तो आपके कफ जो है मेंटेन रहेंगे, बिल्कुल टूटेंगे नहीं। और ये बहुत ही कमाल का ट्रिक है, ज़रूर ट्राई करिएगा। नेक्स्ट ट्रिक है यहाँ पर पॉलीथीन कर इस तरह से जो है पॉलीथीन आती है, बहुत ही सॉफ्ट होता है इसका कपड़ा जो है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है और ये बहुत ही बढ़िया एक ऑर्गेनाइज बन के तैयार हो गया, बहुत ही कमाल का है। तो ये ग्रॉसरी बैग है, इस तरह से पहले हम कट कर लेंगे, पहले ऊपर का पार्ट इस तरह से कट करेंगे, फिर इस तरह से हम इन्हें बढ़िया से शेप में कट कर लेंगे। इसे एक बढ़िया से ऑर्गेनाइज बन के तैयार होगा और आपके पैसे की बचत होगी। और हमारे जो है किचन में या फिर हम यूज़ करते हैं ऐसी चीज़ें जो हमारे बहुत ही काम के होते हैं, डेली के काम के होते हैं, तो आपको बस इस तरह से सबसे पहले कट करना है। तो ये इसका जो कपड़ा होता है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, आप इसको बिल्कुल भी मत फेंकें और आप इसे बहुत ही कमाल का एक ऑर्गेनाइज बन के बना कर तैयार कर सकते हैं और आपके जो किचन है, घर के काम है, बहुत ही आसान हो जाएंगे। इन्हें हम एक साइज़ में कट कर लेंगे, इसे हम कई पार्ट में कट करेंगे। ये देखिए ढेर सारे जो है बन के एक पैड तैयार होगा। तो यहाँ पर हमने इसे काट कर लिया है, आप देख सकते हैं। I hope आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पर कट करने के बाद आप गोल पहले इस तरह से कट कर लिए, तीन चार मतलब उसमें, और एक साथ में कई निकल जाते हैं। तो इसे हम एक शेप में कट कर लेंगे, गोले शेप में कट करेंगे। इस तरह से पैड जो हम मार्केट में लेने जाते हैं बहुत ज़्यादा महंगा मिलता है और ये हमारे डेली के काम में आता है। अक्सर क्या होता है, हम लोग जो है लिपस्टिक है, काजल है लगाना पसंद करते हैं, जितना ही लगाना पसंद करते हैं उतना ही ज़रूरी इसे रिमूव करना होता है। तो इस तरह से आप क्या करें, पैड बढ़िया से बना लें। इसे आप कोई भी आ, मतलब आप रख सकते हैं किसी उसमें, तो आप एक एक करके निकाल के रखें, लेकिन एक एक करके निकाल देंगे तो फैल जाएगा। आप इस तरह से बढ़िया से सेट कर सकते हैं। आप कोई भी डिब्बे में आप इसे सेट कर लें, इसमें ले लें। इसमें थोड़ा सा इसे क्या करते हैं, हल्का सा ऑयली करने के लिए आप क्या करें, इसमें थोड़ा सा आप जो है पैड में तेल डाल लें। आप तेल ले सकते हैं नारियल का, वो डाल सकते हैं। और नारियल का जब तेल डाल देंगे तो ये ऑयली रहेगा, तो आपको तेल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इसे उठाएंगे और अच्छे से इसे रिमूव कर सकते हैं। तो I hope आप मेरी वीडियो समझ में आ गई होगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा।
नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं, यहाँ पर बोर्ड को लेकर के है, स्विच का बोर्ड है। हम लाइट ऑन ऑफ करते ही रहते हैं तो हमारा हाथ कहीं गंदा रहता है, कभी भी तो गंदे हो जाते हैं। जो स्विच के बोर्ड होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, तो आप गंदे से गंदे स्विच बोर्ड को इस तरह से साफ़ कर सकते हैं। यहाँ पर लीजिए कॉटन, कॉटन में ऐड करिए ये नेल का जो है थिनर आप ले सकते हैं और थिनर डालने के बाद इसमें कॉटन से इस तरह से आप पोंछ सकते हैं। आप कितना भी आपका बोर्ड गंदा हो, काला हो, धब्बा हो, आप बहुत आसान तरीके से एकदम क्लीन कर सकते हैं। तो ये भी बहुत ही कमाल का ट्रिक्स है। ये देखिए आप बहुत ही बढ़िया से ये क्लीन हो जाता है बिना किसी मेहनत के। ये देखिए पूरी गंदगी आ गई है कॉटन में। तो ये जो थिनर का जो मतलब लिक्विड है वो बहुत हार्ड होता है, जैसे नेल पॉलिश छूट जाती है ना, नेल पॉलिश लगाए रहते हैं हम लोग, तो ऐसे ये भी बोर्ड भी है ना, इसमें चिकनी चीज़ें होती हैं, हम लोग गंदे हाथों से छू लेते हैं, ऑन ऑफ करते ही लाइट है, तो ये इस तरह से आप क्लीन कर सकते हैं। I hope मेरी ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक से सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। मिलते हैं ऐसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank for watching my video.